हाई फ्रेंज चलिए मेरा दूसरा वीडियो विद पार्सल लेकिन इसमें पार्सल हम कम दिखाएंगे जितना वेराइटी होगा वो दिखाएंगे जैसे यहाँ पर है इन्होंने लिया है 6 kg यह जो सौसर आप देख रहे हैं यह मेल्टेट सौसर है मतलब इसको आप पानी में केजी लिया है और यहाँ पर है रेड़ बटर दो केजी रेड़ बटर नॉर्मल बटर से थोड़ा क्रंशी होता है और थोड़ा रेड़ भी होता है इसलिए इसको लेड़ बटर कहा जाता है यह देखिए यह हमारे पास ऐसा स्टॉक है पूरा प्योर रेड़ जो होता है व यहां पर 2 kg red butter है red butter का quality ऐसा ही है यहां पर है non roasted ना कमण, non roasted ना कमण देख लीजिए big chunks में है medium है, सब mix है, यह देखे non roasted एक तम fully non roasted कच्चे मिट्टी जैसे जैसे होता है, मना कुमत वैसा स्टॉक है यह और यहां पर है एक बिक साइस ब्लैक स्टोन चो मोटे वाले स्टोन मैंने वीडियो में दिखाया था इसमें से आपको बहुत सारे लेयर्ट्स निकलेगा लेकिन हमने निकाला नहीं यह और भी मोटा था इन्होंने दो केजी लिया है तो यहां पर इतना है इसमें और थोड़ा सा हम डालेंगे क्योंकि वजन करने के बाद देखा कि यह थोड़ा कम है यह मोटे में है देख लीजिए यह एक दो पीसी है बाकी नॉर्मल में है और यह 6 kg का पार्सल है यहां पे पार्सल है जो 5 kg का फुल्ली कस्टोमाइज पार्सल है मीस में क्या के है मैं बता दू जैसे है बडे मूब वाले पेबल पॉट जो जो पॉट हम दिखा रहे है उसका फ्रॉक आविलेबल है बडे वाले पेबल पॉट मिनी गुलर्ण सब 500 ग्राम परके मिनी गुलर्ण चिल्लम टोपी टोपी नोन स्मोकी में है देख लीजिए ट लोपी लिटल स्मोकी में भी आवलेबल है रोटी अच्छा मीनी हंडी जिसको मीनी पॉट कहा जाता है यहाँ पे है आई पॉट आई पॉट पैकिंग हो गया है तो मैं इसका तेक्साइज तरह मैं दिखानी पार ही यह देखिए यहाँ पर है मेरे हाथ में ऐसा है आई पॉट तो यह है आई पॉट इस तरह के है यह है यह है मिनी ग्लास और यहाँ पे है फॉरेंट क्ले 500 ग्राम और रोटी 500 ग्राम पूरा इनका पांच केजी का एक डम और अच्छा हाँ यहाँ पे है मिनी सौसर्स 500 ग्राम फिर से मैं बता दूँ चिल्लम है चिल्लम जो है भी पूरा नॉन स्मोकी में है जो जो न टोपी जो है लिटल स्मोकी में भी अबलेबल है नॉन स्मोकी में भी अबलेबल है पेवल पॉट भी लिटल स्मोकी में है यहाँ पे है गुल्लक गुल्लक नॉर्मली नॉन स्मोकी लिटल स्मोकी में है लेकिन इन्हो के फोरेंट इनका पूरा पांच केजी का कस्टोमाइज पार्सल है बबल के साथ जाएगा और उन्होंने स्क्रेंश की स्टॉक मेरे लाइट थोड़ा कम हो रहा है कि यूँ हो रहा है मुझे पता नहीं और उन्होंने पूरा कस्टोमाइज पार्सल विद्वाबल दिया है कि चलिए मैं यहाँ पर तोड़ती हूं और इसको पानी में डालके इसका टेक्शर आपको दिखा दीति हूं कि यह देखिए मैंने ले लिया है आई करday कि और यह जो स्टोन है यह मुझे ठोड़ा सा तोड़ना है तो मैं इसको तोड़ के थोड़ा दिखाती हूं कि उनको थोड़ा सा बजन में देना है मुझे यह एकदम प्योर सॉफ्ट है दिखने में लगेगा कि यह बहुत हार्ड है ऐसा कुछ नहीं कि यह बार स्टॉक उनको देते हैं उनकी पैसल में चला राएगा और यह पर मैं आशको दिखा दूँ यह स्टॉक कैसा है इसलेट ब्लैक में बहुत ही सॉफ्ट पर लाइट आफ पर दिखिए बहुत ही सॉफ्ट बार स्टॉक है चलिए मैं इसको पानी में तोड़ा से डाल जो थोड़ा बिग में है रेड में है ना उसको डालते हैं तो आपको समझ में आएगा कि यह हाड है यह सॉप्ट है इसको डाल दिया है यह देखिए उपर का पार्ट जो है दिखने में रेड रेड है लेकिन वो सॉप्ट है आपको जो पानी में डाला है उसको दिखाते है इसको देखिए पानी में डाल दिया है और यह इसको उपर वाला पार्ट देखिए यह मत्ती जैसा है सॉप्ट में है और यह जो स्टॉक हमने इस बार खोला है यह पूरा स्टॉक ही ऐसा निकला है लेकिन इसका बहुत सारा निकल चुका है रेड वाला यही था तो मैंने इसको निकाल के लाई हूँ आप है लेकिन इसका उपर का पाट रेड होगा लेकिन अंदर से एकडम प्योर ब्लैक है और इसको अगर हम तोड़े ना तो यह पूरा सॉप्ट है यह दिखिए अब जैसे चाहे इसको तोड़ सकते हैं और ये पुरा मिट्टी जासा है इतना सौक है तो मैं इसको भी थोड़ा नेज पने इसको आप करेसे तोड़ेंगे ये जहां से भी तोड़ेंगे ये मिट्टी जैसा स्टॉक्त है इसका ब्लैक का स्टॉक्त मुझे ये देखके बुरा लग रहा था कि इसके उपर ऐसा लाल क्यूं है ये लाल देखिए लाल देखिए इन एचरल चीज़ है किसे से मैन मेट तो ह है नहीं जैसा यह बनता है जैसा ही हम आप लोगों को लाके देते हैं और फ्रेंद्स हमारा न्यू क्लेपाट का स्टॉक आज जो आया है आप लोग देख लीजे का वह ज्यादा तर नौन स्मूकी में ही है और स्मूकी क्रंचिवर अस्टॉक्त बहुत जल बनके आएगा आ झाल झाल झाल